के पहले तो महामेव राजपाल जी का भी वासन होगा दोनों सदन के लोग रहेंगे उसके बाद फिर सदन की करवाई जब सुरू होगी तो विधान सभा के अंदर जो जनता से जुड़ी हुई समस्याएं हैं आज पूरे प्रदेश में लायन आडर खराब है रक्षक ही चर्चा होनी है सदन में महागाई चरम पे है उस पे चर्चा होनी है बेरोजगारी पे चर्चा सरकार भाग रही है बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा है एक जब देश में एक देश एक टेक्स एक देश एक पेपर जब सब चीज एक हो रहा है तो फिर इस देश में एक और शिक्षा एक समान क्यों नहीं हो रही है इस पे चर्चा होनी है आज गरीब इलाज के अभाव में मर रहा हैं जब स्वर्गी अटल विहरी वाजपेई जी ने कहा था कि अगर गरीबों को कुछ देना है तो शिक्षा और इलाज फिरी दो वही सरकार जो अटल विहरी वाजपेई जी को आदर्स मानती है तो उनके विचार को भी सदन में उठा करके हम इस पे चर्चा कराएं करने की कोशिस करेंगे कराने की कि भही आज देश में जरूरत है जो गरीब कमजोर लोग हैं वंचित लोग हैं पिछड़े दलीत अज उनको फिरी इलाज की जरूरत है आज प्रदेश में जो सरकार एक बड़ा मुद्दा पूरे प्रदेश में है कि ये मीटर ऐसा लगा रखे हैं पूरे प्रदेश में कि ये तो कह रहे हैं कि सात रूपया पर यूनिट हम बिजली ले रहे हैं लेकिन इनका मीटर इतना चल रहा है कि वह 1214 रूपया पर यूनिट बिजली उठा रहा है खबचा खपत आ रही है तो ये भी एक मुद्दा है जो जनता से जुड़े हुए सवाल है आज बड़े पैमाने पर माफियाओं के नाम पर जो गरीब कमजोर पिछड़े दलित वन्चित हैं जो पचासो साल से गाउसभा की जमीन पर बसे हुए हैं उनको जो है सरकार उजाड रही है और वो माफिया गुंड़ा तो नहीं है तो इस चीज़ को भी सदन में उठाने का काम हम लोग करेंगे सरकार पिछले पांच साल भी वादा तो बहुत किया इस तरह जनता से वादा करती है उसी तरह सदन में नेता भी वादा करते हैं कि हम 90 दिन सदन चलाएंगे जो मानक है लेकिन कितना चलाया हूँ आप सब लोगों ने देखा उसी तरह सरकार नहीं चाहती है कि सदन की अंद जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर चर्चा हो विपक्ष उस बात को उनके सामने रखे वो भाग रही है सरकार भागती है कि विपक्ष सही बात जनता के बीच में हमारे सामने रखे हम उसको न करें तो जनता में हमारे चीचाले दर होगी इस नाते ये छोटा सदन चल चलाया जाए जो हमारे नए मेंबर आए हुए हैं चुन करके पुराने मेंबर है जो अपनी बात रखना चाहे उनको भी समय मिले बोलने के लिए वो चुन के आया है तो सदन में सिर्फ बैठने के लिए नहीं आया है उनको भी समय मिलना चाहिए वो भी हमारे माननी विधायक गड़ हैं उनको भी बोलने का मौका मिले कम समय रहेगा तो कहां से लोग बोल पाएंगे आपका बैयान आया कि इसी कमदों से निकलने की जो बात करी बैयान उसको किस तरह कि देखें आज जरूरत है समझवादी पार्टी के तमाम नेता हमसे मिलते हैं तो यही हमसे कहते हैं क कि हमारे भी नेता को कहिए जैसे आप चलते हैं उसे हमारे नेता भी घर से निकलें और जन्ता के बीच में चलें बैटकों का दौर करहरें लोगों से मिल जूरू कर करके संगधन कैसे आगे बढ़े उसी बात को मैंने कहा है कि मानि अखिलिस यादव जी को अब अपनी कम्र से निकल करके जनता के बीच में चलने की जरूरत है और बैठकों का दौर शुरू करने की जरूरत है संगठन को और गती देने की जरूरत है इसी बात को हमने कहा है